सूबे की मुखिया योगिया अधितिनाथ इंदिनों उत्तरप्रदेश में फिल्म सिटी बनाने के लिए जोर शोर से महनत कर रहे हैं पिछले ही शुकरवार को उन्होंने सूबे में फिल्म सिटी बनाने का एलान किया और प्रशासन ने एक हजार एकड़ जमीन भी दे दी इधर खुद सीम योगी ताबर तोड बैठके भी ले रहे हैं मंगलवार को ही उन्होंने राजधानी लखनों में इस सलसले में एहम बैठक ली जिसमें बॉलिवुड की तमाम बड़ी हस्तिया मौजूद थी इन हस्तियों में बॉलिवुड की महान गायक उदित नारायन भी मौजूद थे जिन्होंने भरी मीटिंग में ऐसा गाना गाया जिसे सुनकर सीम योगी भी बेहत खुश नजर आए अपनी आवाज से लोगों को दीवाना बनाने वाले उदित नारायन ने फिल्म सिटी के मुद्धे पर हुई इस एहम बैठक के आखिर में सीम योगी के लिए फिल्म लगान के मशूर गाने ओ मित्वा की तर्च पर नए वर्जन का गाना गाकर सुनाया ये गाना सुनकर सीम योगी ने हाथ चोड़कर उनका उत्साह बढ़ाया और धन्यवाद दिया योगी कहे सच और साहस है जिसके मन में अन्त में जीत उसी की रहे ओ मित्वा सुन मित्वा तुझको क्या डर है ये घर्ती अपनी है अपना अंबर है तुआ जारे इस मीटिंग में सुपरस्टार रजनिकांत की बेटी सौंदर्या रजनिकांत निर्माता नर्देशक मधुर भंडारकर, अभिनेता, प्रियदर्शन, रवीना टंडन, सुभाश खई, अनपम खेर, रवी किशन, परेश रावल, कैलाश खेर, अशोक पंडित, अनूप, जलोटा, लेखक, विजेंद्र प्रसाद भी शामिल रहे ज्यादेतर लोग वीडियो कांफरेंसिंग के जरी अस मीटिंग से जुड़े, इस दोरान सीम योगी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में अब पूर्ण कुछ भी नहीं है, यहां सब पूर्ण है, हम जल्द ही आपको पूर्ण फिल्म सिटी का उपहार देंगे सीम ने मीटिंग खत्म होने के बाद सभी फिल्मी हस्तियों को राममंदर के प्रसाथ के रूप में चांदी का सिक्का, हनुमान चालीसा, तुलसी माला, श्रीमत भागवद गीता और प्रयाग राज कुम्ब का कॉफी टेबल बुक भेट किया, इस मीटिंग में सीम योगी ने क्या कुछ कहा, आईए आपको सुनाते हैं आखिर दुनिया के सबसे प्राची नगरी कासी उत्तर प्रदेश में है, मर्यादा पुर्शोत्तम वगवान स्री राम की जनम भोमी उत्तर प्रदेश में है, वगवान स्री कृष्ण की पावन चन्मस्थली उत्तर प्रदेश में है, गंगा यमना के संगम की अस्थली प्र देश के अंदर अगर हम पुराणों की धर्ती की रूप में इसकी उकरें तो वहां मेमिस्त तीर्थ भी स्रिमत भागवत महापुराण का सबसे पहला वाचन जिस धर्ती पर वाथा वहा उत्तरप्रदेश में है सुक्तिर्थ उत्तरप्रदेश में है यानि अपनी बैदिक और पौरानिक परंपरा को समिटे वे चित्रकूट को आप ले लिजे अपका अन्या जितने भी स्रिंगवेरपुर को ले लिजे कौन सा ऐसी जिगह है जो यहां पर नहीं है हम बैदिक काल से, रामेण काल से, महाभारत काल का हस्तिनापुर्व्योत्तरप्रदेश में ही और जिस छेत्र में हम लोग इस फिल्म सिती के लिए प्रस्तावित किया है जहां पर भी यमना ऑथर्टी की ओर से जो प्रजेंटेशन प्रस्तुद भी किया गया है देखे ये भारत की उस जिस नाम से भारत का नाम भारत पड़ा भारत सकुंतलापुत्र भारत के नाम पर ये उसी हस्तिनापुर के आसपास का छेत्र है जहां पर फिल्म स्टुडियो हम लोग प्रस्ते फिल्म सिती हम लोग प्रस्तावित कर रहे हैं भारत की पैचान का प्रतीक बनेगा गंगा और यमना के बीच का भूभाग है यमना एक्सप्रेस वे यमना जी के पैरलल जो अमारा एक्सप्रेस वे आ रहा है दिल्ली को आगरा से जोडने के लिए उसके पीच में पूरा छेतर पड़ता है और इस पूरे छेतर ने आपने देखा होगा कितना बड़ा युगदान दिया है देश की यानि मद्ध के उस कालखंड में जब इस देश पे हमले हो रहे थे तब भी ये छेतर जूसता रहा लड़ता रहा कारे करता रहा और देश की आजादी में भी इस छेतर की भूमिका उसको कोई नकार नहीं सकता है परतम स्वातंतर समर से लेकर के उसके बाद के कालखंड में अगर आप देखेंगे बहुत बड़ा योगदान रहा है इस भूभा का इस धर्ती का तो स्वाभा एक रुप से बैदिक काल से लेकर के और आज के कालखंड तक भारतिये प्रंप्रा भारतिये संस्कृति और भारतिये सभ्यता की सबसे महत्तुपूर्ण धर्ती उत्तर प्रदेश रही है और भारतिये सनीमा का बहुत बड़ा योगदान इस दिसा में है देश को जोडने क्योल भारत के अंदर ही नहीं भारती सनीमा ने तो भारत के बाहर तक भारत की संस्किर्ट और सुब्यता को पहुँचाने का कारी किया हर एक के उत्थान और पतन का अपने एक समय होता है और यह धर्मचक्र है ये उत्थान और पतन उसके साथ जुड़ा होता है हम उससे अलग अपने आपको हटके नहीं देख सकते हैं इसलिए ये जित्ती भी प्रक्रियाएं हैं अगर बुरा हुआ है तो उसने अच्छा भी किया है और अच्छे बुरे के बीच में रास्ता हमें ढूड़ना है उससे हमें रास्ता निकालना है हमें अच्छे पन के लिए भारत ये दृष्ट के पूण हो भारत की सब्वेता और संस्कृत को हम पूरे देश के अंदर गवरों के साथ पहुचा सकें पुरी मर्यादा के साथ पहुचा सकें इस भाव को ले करके इस कारिक्रम को आगे वढ़ाने के आउस सकता है और मैं आपको इस बात के लिए विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि कनेक्टिविटी के मामले में अगर आप देखेंगे तो बहतर कनेक्टिविटी हमारा जियवर एयरपोर्ट एसिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनने जा रहा है अभी अगले महने से हम लोग उस पे कारिप्रारम करने जा रहे है और 2023 से हमारा प्रयास है कि हम उसको फंस्नल कर रहेंगे सबसे बड़ा एसिया का एयरपोर्ट बनेगा Greenfield Airport, International Airport के रूप में उसे डेबलब कर रहे हैं हमारी सारी कारवाई पुरी हो चेकी 5000 एकड़ में बन रहा है बहुत बड़ा एरपोर्ट बन रहा है दुस्ता उसकी connectivity जो हम दे रहे हैं इस connectivity के साथ-साथ हमने infrastructure के लिए और भी कुछ किया है हम यह जो पूरा छेत्र है यहाँ पे metro की भी four lane की connectivity तो अभी भी है metro की और भी जो आधनी सुर्धाएं होंगी इन सब के साथ हम उसको जोडने जा रहे है हमने अपनी authority की पुरी बैठक नवेडा, greater नवेडा, यमना authority इन सब की बैठकें भी हमने की है एक केवल film of city तक ही सिमित नहीं रहेगा हम वहाँ पे एक world class electronic city भी देने जा रहे हैं world class की financial city भी हम वहाँ पे propose करने जा रहे हैं जो हर प्रकार की आर्थिक और बित्के गद्विधियों का संचालन वहाँ से कर सके इस दिस्टे भी यह सारी एक्टिविटीज हमारे वहाँ पे प्रारम होने जा रही हैं और इसको लेकर के बहुत तीवर गती से हम लोग अपने कारेक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं अब अस्तेर करेंगे 2017 के पहले उत्तरक्रदेश में हमारे केवल तीन एर्पोर्ट फंक्सनल थे और एक में कभी कबार कोई फ्राइट आपाती थी आज हमारे यहां साथ एर्पोर्ट फंक्सनल हैं पचीस पे कारे चला है हर एक कोने पॉन टच कर रहे हैं आजमगर को भी हम वाई सेवा के साथ जोड़ रहे हैं चित्रकूट में हमारा एर्पोर्ट बन रहा है अयोध्या में हमारा एक बड़ा एर्पोर्ट बन रहा है इसके साथ ही कुसी नगर में इंट्रनिशनल एर्पोर्ट हमारा अगले एक लेड़ दो महने में हम उसको फंक्सनल कर देंगे बुद्ध हम दे रहे हैं दुनिया को महावीर हम दे रहे हैं दुनिया को कवीर हम दे रहे हैं दुनिया को कौन सी ऐसा काल खंड़ा है जब हमने ने दिया है और गंगा जैसी पवित्र नदी और यमना जैसी पवित्र नदी भी डुनिया को उत्तर प्रदेश दे रहा है उत्तर प्रदेश की देल है कुम्ब के आयूजन को आप देखेंगे युनिस्को ने अमूर्त सांस्कृति की ढर्वर की रूप में उसको मननेता थी देखेंगे लोगों की भावनाएं किस